नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बात करेंगे NIFTY और BANKNIFTY की इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस levels बताएंगे। ग्लोबल मार्केट से हमारे लिए बहुत अच्छी बात सामने आ रही है, संकेत बहुत पॉजिटिव हैं। एफ आई आईज़ का डेटा डी आई आई से कम ही सेलिंग का आया है। डी आई आईज़ ने जो खरीदारी की है वो बड़ी की है एफ आई आईज़ की सेलिंग से, तो चीज़ें अभी भी हमारे फेवर में ही हैं। ग्लोबल मार्केट से अच्छा संकेत और क्या चाहिए था। धूम धड़ाका होगा, कल फिर से होगा। ओपनिंग के संकेत काफ़ी पॉजिटिव हैं। कुछ अनाउंसमेंट्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले चीज़ व्हाट्सएप ग्रुप, ये अवेलेबल होगा डबल I trader और डबल ii-Swinger सेटअप वालों के लिए, ठीक है। आप लोगों से थोड़ा सा फीडबैक मैं चाहता हूँ, कितने लोग एक ग्रुप में लगभग होने चाहिए, क्योंकि जितने लोगों के पास सेटअप है और जो अभी अवेलेबल है ट्रेड कर रहे हैं उन सबको ये सुविधा दी जाएगी। मेरे हिसाब से क्या होगा मैं आपको अपनी बात बताऊंगा भी, पहले आपसे फीडबैक चाहता हूं कि प्रॉपर कम्युनिकेशन कुछ लोगों के बीच में कितने लोगों में हो सकता है एक ग्रुप में, मैक्स टू मैक्स या मिनिमम आप बताना कि कितने लोग एक ग्रुप में होने चाहिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने जीडी कभी किया हो कॉलेज में या इंटरव्यूज से पहले जो होता था किसी एग्जाम से, तो आपको पता होगा कि बेटर कम्युनिकेशन कितने लोगों के बीच में हो सकता है। मैं आपसे फीडबैक चाहूँगा और इस पर मैं कल ही एक्शन लूँगा कि परसों से आपको अवेलेबल हो जाए ग्रुप, क्योंकि कई सारे ट्रेड्स ऐसे होते हैं जहाँ पर कम्युनिकेशन गैप के कारण चीज़ें एक्सप्लेन नहीं की, की जा सकती हैं और बहुत कठिन हो जाता है उस ट्रेड में अपनी गलती को पकड़ना। ये सिर्फ उन्हीं के लिए रहेगा जो अपने ट्रेड्स शेयर करते हैं। मैं प्रॉफिट एंड लॉस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नॉर्मल ट्रेड्स की बात कर रहा हूँ। इस वाले ट्रेड में मैंने क्या लिया, बाई लिया, सेल लिया। जिनके पास दोनों ही सेटअप अवेलेबल हैं उनको अलग-अलग ग्रुप में जोड़ा जाएगा, स्विंगर के लिए अलग, ट्रेडर के लिए अलग। अ-, अब ये ग्रुप वाली बात आई सामने कहाँ से? आ, हो क्या रहा था कि जब हम आप लोगों के साथ जुड़े मीटिंग पे, जूम मीटिंग पे, जो लोग एकदम सीरियस होकर ट्रेड कर रहे हैं उनमें से ऑलमोस्ट सबकी यही रिक्वेस्ट थी कि सर ग्रुप होना चाहिए जहां पर हम लोग आपस में एक दूसरे से बात कर सकें, क्योंकि हम सब बिल्कुल सेम तरीके से ट्रेड करते हैं, एक दूसरे की हेल्प भी कर पाएंगे। मेरे हिसाब से ये चीज़ होच पहुँच वाली ना हो जाए, इसीलिए आपका फीडबैक ज़रूरी है। व्हाट्सएप पे तुरंत कनेक्ट कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। आप क्या सोचते हो, आपके डिजायर्ड नंबर्स क्या हैं, जो भी बातें हों आप बताइएगा ज़रूर। चलिए NIFTY BANKNIFTY की बात करेंगे, उससे पहले ट्रेड्स। क्लीन साइंस अचानक से भाग गया, नहीं लिया ट्रेड। डीसीबी बैंक अचानक से भाग गया, ट्रेड ही नहीं लिया, ठीक है। हाँ, लेता तो डीसीबी बैंक में क्या होता, बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, हमें स्टॉप लॉस खाना पड़ता, जबकि टारगेट वन लगभग लगभग आ गया था, स्टॉप लॉस हमें खाना पड़ता। मैंने ट्रेड नहीं लिया क्योंकि पहली कैंडल इतनी बड़ी बन गई कि दिल टूट गया, ठीक है। ग्रासिम यहाँ पर हमें ट्रैप किया गया, सेल साइड का ट्रेड था, स्टॉप लॉस हिट हो गया। टीवीएस मोटर्स बाई साइड का ट्रेड था, टारगेट हिट हुआ, बहुत बेहतरीन ट्रेड था, यहाँ पर कोई दिक्कत हुई ही नहीं। उसके बाद विप्रो, यहाँ पर पुट भी हमने खरीदा, 15 मिनट की कैंडल पे सेल साइड का ट्रेड लिया, टारगेट हिट हो गए। पुट में भी बहुत बेहतरीन ट्रेड हमको मिला था, आराम से 4-5 रुपए आप खा सकते थे यहाँ पर। अधिक जानकारी के लिए कल की बाजार वाली वीडियो देखिएगा। इंडसइंड बैंक जैसे कम्युनिकेशन गैप के कारण मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर 5 मिनट पे जो ट्रेड मिला, फर्स्ट अटेम्प्ट में बाई, सेकंड अटेम्प्ट में बाई, उसके बाद 15 मिनट पे हमको मिल जाता है सेल। तो हम इंतजार करते हैं, इसके बाद थोड़ा इंतजार का मजा लेना होता है, हाई या लो ब्रेक होने दीजिए। अब यही सब चीज़ें मैं आपको समझाना चाहता हूँ, इसीलिए कम्युनिकेशन गैप ना रहे तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। चलिए कल के लिए इंट्राडे स्टॉक से लिख लीजिए।
टाटा मोटर्स बढ़िया ट्रेड मिलेगा, इधर साइड मिलेगा। हाँ, ऑप्शन से आप इसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं मैं, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जहाँ पर आपको बाई या सेल साइड का ट्रेड मिलता है ना, जैसे कि मान लेते हैं जहाँ पर खड़ा यही मिल जाता है, एक परसेंट दूर बाई मिलता है तो एक परसेंट दूर की कॉल सेल मिलता है, एक परसेंट दूर की पुट, बस यही आपको खरीदनी है। ध्यान रखना इस चीज़ का। इंट्राडे में ट्रेड निपटाना है। ऑप्शन ट्रेडर कैसे इतना बड़ा लॉस झेल गया, कैसे इतना बड़ा लॉस उसको दे दिया उसके ब्रोकर ने, वीडियो देखिए दूसरे चैनल पे अवेलेबल है। आईटीसी बहुत बढ़िया ट्रेड यहाँ पर मिलेगा, ऑप्शन मत ट्रेड कीजिएगा यहाँ पर। हाँ, बीपीसीएल में आप ऑप्शन जरूर ट्रेड कर सकते हो। 400 की कॉल खरीदिए या 375 की कॉल पुट खरीदिए, ठीक है। अब आप में से कंफ्यूज हो रहे होंगे लोग, अरे सर आप तो दोनों बता रहे हो। अरे भैया सिग्नल हम ट्रेड करते हैं सेटअप पे, सेटअप बनाना तो सीख लो, मस्ट वॉच प्लेलिस्ट में है, जाकर देखो आपको मजा आएगा। एक्साइड बहुत बढ़िया लेवल पे खड़ा है ये स्टॉक और बहुत हाई कन्विक्शन है मुझे यहाँ पर ट्रेड लेने का, बहुत ज़्यादा हाई कन्विक्शन है। अगर मिल गया ट्रेड ना तो आग लगा देगा ये स्टॉक। मेरे लिए डेढ़ दो परसेंट भागना भी आग लगाने ही जैसा होता है, आई होप आप समझोगे। एस बी आई कार्ड यहाँ पर बढ़िया ट्रेड मिलेगा, let's hope for the best. और ये वाला जो ट्रेड है एस बी आई कार्ड वाला, उसको आप विप्रो वाले ट्रेड की तरह ऑप्शंस में भी कर सकते हो। कैसे करना है वो आप वीडियो देखेंगे कल वाली, आपको बात समझ में आ जाएगी। देवयानी एक सौ अट्ठासी पचास के ऊपर मैं यहाँ पर बाई लूंगा या फिर ये मुझे 170 के आसपास मिले, थोड़ा इस पर नज़र बनाकर रखिएगा। स्विंग ट्रेड मैं यहाँ पर प्रेफर करूंगा। अभी NIFTY और BANKNIFTY के लेवल्स। NIFTY क्या धूम धड़ाका कर सकती है, एक सौ चालीस पैंतालीस पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रही है, मज़ा आ जाएगा यार अगर ऐसा हो गया तो। खैर रेजिस्टेंस लिखिए अठारह दो सौ अठहत्तर, ये रहेगा पहला रेजिस्टेंस, अठारह तीन सौ छाछठ ये रहेगा दूसरा रेजिस्टेंस, ठीक है। इन दोनों लेवल्स पे आपको फोकस रखना है। अठारह चार सौ पच्चीस ये रहेगा तीसरा रेजिस्टेंस। सपोर्ट कहाँ है, अठारह एक पचास, ये लेवल पहला रहेगा, ये तो खुद एक में एक सपोर्ट है ही अठारह दो सौ का, ठीक है। अठारह एक सौ पचास, इसको आप अठारह एक सौ छियालीस मान सकते हो, वन फोर्टी सिक्स मान सकते हो, ठीक है। अठारह हज़ार अट्ठासी ये लेवल रहेगा, थोड़ा इस पर नज़र बनाकर रखिएगा। एग्जैक्टली आप अठारह हज़ार या अठारह हज़ार सोलह का लेवल आप मान सकते हो, अठारह हज़ार सोलह ये रहेगा सपोर्ट लेवल। इन लेवल्स पे आपको फोकस रखना है कल की बाजार वाली ट्रेडिंग में। अभी BANKNIFTY की बात कर लेते हैं, ठीक है। BANKNIFTY की बात करना बहुत ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि आज जो हुआ है रेड कैंडल बंद करके यहाँ पर कुछ कल बड़ा करने की कोशिश करेगी क्या BANKNIFTY? मेरे हिसाब से कल उनचालीस हज़ार पार, तो ठीक है। <laughs> अड़तीस नौ सौ पचपन ये रहेगा पहला रेजिस्टेंस लेवल, उनचालीस एक सौ दस, ठीक है, ये रहेगा दूसरा, उनचालीस तीन सौ बीस ये रहेगा तीसरा रेजिस्टेंस लेवल। इन लेवल्स पे आपको फोकस करना है। अड़तीस पाँच सौ सत्तर ये रहेगा पहला सपोर्ट लेवल, चार सौ बयालीस है ये, याद रखिएगा। ये दो सपोर्ट हैं, इसके नीचे अड़तीस ढाई सौ का लेवल है जिस पे आप फोकस रख सकते हो, ठीक है। ये लेवल्स आपके लिए अवेलेबल कराए जाते हैं डेली, तो आप वीडियो देखा कीजिए। आज का दिन भी ट्रेडिंग के लिहाज से बढ़िया गया। जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड किए होंगे उनको तो बहुत मजा आया होगा, क्योंकि यार बड़ा प्रॉफिट हो जाता है छोटे मार्जिन से, और यही मज़ा है ऑप्शन ट्रेडिंग का। लेकिन यही हमारे लिए सज़ा भी बन जाता है। दूसरे चैनल पे मैंने वीडियो डाली है कैसे एक बंदे को ऑप्शन बाई करने के बाद भी 12 लाख रुपए का नुकसान हुआ। ज़रूर जाकर देखिएगा वो वीडियो कि कैसे उसने लिमिटेड रिस्क लिया था, उसके खाते में था ही 2 लाख रुपए, 1 लाख रुपए, और उसको नुकसान हो गया 12 लाख का। ये कैसे हुआ, वीडियो ज़रूर जाकर देखना। तो अभी मैं आपसे विदा ले रहा हूँ। जितने भी लोग अपना फीडबैक भेजेंगे उनसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आज के जो ट्रेड्स हैं उनको पूरा कैलकुलेट कीजिएगा, पूरा आपको कैलकुलेट करना है। ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी रही आपके 1 लाख रुपए पर परसेंटेज टर्म्स में, जो भी जितने से भी आप ट्रेड करते हो उस पर ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी रही, जब तक आप ये नहीं बताओगे आपका फीडबैक एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। क्योंकि हम सिर्फ सीरियस लोगों को चाहते हैं और बहुत सीरियस लोगों को चाहते हैं। ये लड़ाई ninety five is to five की है, आपको खुद समझना है आपको किस कैटेगरी में रहना है, किस तरफ खड़े रहना है, बहुत ध्यान से। बाकी गुलछर्रे उड़ाने हैं यार, उड़ा लिए, अब अब जाओ, अब घर जाओ, बहुत मज़े ले लिए मार्केट के। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका आभार। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और हाँ, व्हाट्सएप पे कनेक्ट जरूर करना। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।